पत है आप सबका एक बार फिर से दूबे सर के नए वीडियो क्लास में आज हम सब राश्र कभी रामधारी सिंग दिनकर जी की कविता अवकास वाली शभ्यता के MCQ और SQ को जानेंगे और जानेंगे सब कुछ जो कुछ भी आपके बोड में पूछा जाता है चलिए सुरू करते हैं बिना समय गवाए आपको स्क्रीन पर दिखाई पढ़ रहा है पहला कोश्चन अवकास वाली शभ्यता कभीता के रशनाकार कौन है? अब कास वाली शभ्यता कविता के रशनाकार रामधारी सिंग दिनकर, हरिवंस राय बच्चन, सच्चिदानन्द हीराननद वाथ श्यायन अग्यें जी या भवानी प्रशाद मिस्र जी तो आप उत्तर देंगे रामधारी सिंग दिनकर दिनकर जी के प्रथम काब्य संग्रह का नाम बताए खादी के फूल, रेणुका, नदी के दिवी, हारना तो रेणुका तीसरा प्रशन है कविरात में किसकी ओर देखता है चांद, सितारों, धीपक, जुगनु मैं आपको बता दूँ कि सारे प्रशन आपके कविता के आधार पर है और उत्तर भी आपको उसी अनुशार देने है तो यहाँ पर आपको उत्तर होगा दूसरा सितारों नेक्स्ट कोश्चन है मनुष्य अपने डौट डौट रिक्तस्थान है सेहारेगा, स्रम, बुद्धी, आलश्य, आविस्कार तो मैं बार-बार कहता हूँ कि आप कविताओं को बहुत अच्छी तरह से पढ़ें और अगर संभव हो सके तो आप उसे याद भी कर लें ऐसा करने से आपको बहुत सारे प्रश्ण के उत्तर खुद बखुद मिल जाया करेंगे तो चलिए देखे क्या है लाइन मनुष्य अपने आविस्कार से हारेगा तो यहाँ पर उत्तर होगा चौथा आविस्कार पांचवा है साबरमती आस्रम है कहां? कासी, उजयन, अहमदाबाद या मतुरा हम सब जानते हैं कि साबरमती आस्रम गांधी जी के आस्रम से सम्मंदी थ है जो कि गुजरात में है और यहां अहमदाबाद गुजरात में सित है इसलिए उत्तर होगा अहमदाबाद next question है रामधारी सिंग दिनकर जी किस काल के कभी है तो यहां पर उत्तरीती काल भक्तिकाल आदिकाल या आधुनिक काल मैं आपको बता दू है रामधारी सिंग दिनकरजी प्रगतीवादी कभी है और 12 के सिलेबस में जैसा कि आप पढ़ रहे हैं आधुनिक काल को आधुनिक काल में सबसे पहले आपने भारते इंदु यूग को पढ़ा फिर दिवेदी यूग को पढ़ा फिर शायावाद यूग पढ़ा फिर प्रगतिवाद और प्रयोगबाद तो चुकि ये पांचो यूग इस आधुनिक काल के अं प्रगतिवादी लिखा होता तो यहां पर हम लोग उसको भी उत्तर Whether अधुनिक काल नहीं तब प्रगतिवादी उत्तर देते। गांधी जी किसे बुरा मानते थे धन को आराम को अवकास को या भक्ति को तो गांधी जी अवकास को बुरा मानते थे नेक्स्ट कोश्चन है पीपल की छाया किसका प्रतीक है पवित्रता का सीतलता का सांती एवं सीतलता का या पूजास्थल का तो उत्तर होगा तीसरा सांती एवं सीतलता का नेक्स्ट है मनुस्य को मारेगा अत्यधिक लोब उसका अहंकार सुख भोग या महंगाई एवं भ्रेश्ट चार मैंने आपको कहा उत्तर कुछ भी हो पर आपको कवीता के आधार पर उत्तर देना है इसलिए आप अच्छी तरह से समझ लेए मनुस्य को उसका अत्यधिक मारेगा दस्वा करगा किस उद्योग से सम्मंदित है वस्तर उद्योग परियतन उद्योग तकनीक उद्योग या चिनी उद्योग तो पहला उत्तर सही है वस्तर उद्योग नेक्स्ट है 11 नंबर कोश्चन दक्षण इस्वर किसकी साधना स्थली है हम सब बहुत अच्छी तर गांधी जी कुमार श्वामी या महावीर श्वामी तो हम सब कहेंगे इसका उत्तर क्या रिशी अर्विंद क्योंकि पांडी चेरी रिशी अर्विंद की साधना अस्थली है नेक्स्ट तीरुबडमल्ला किसकी साधना अस्थली है रिशी अर्विंद कुमार श्वामी गांधी अध्ययन से अनागत से या राजनेताओं से तो कभिता की लाइन है मुझे अनागत से या खबर आती है तो आप उत्तर देंगे अनागत से नेक्स्ट कोश्चन है दिनकर जी के काव्य का मुख्य विशय क्या है भक्ति राष्ट्रियता शौंदरिय या प्रेम तो आप उत्तर देंगे दूसरा राष्ट्रियता नेक्स्ट कोश्चन रामधारी सिंग अभी तक आप MCQ का उत्तर दे रहे थे अब आप SAQ के उत्तर पाए तो उसे MCQ की तरफ पूछा जाए या SAQ की तरफ पूछा जाए आप उत्तर दे पाएंगे इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें कि ये अत्यधिक महत्तपुर्ण नहीं है कि आप MCQ पढ़ रहे हैं या SAQ बस आप सही उत्तर की तरफ ध्यान दे प्रशनों को समझें गुमा लिए सुरू करते हैं रामधारी सिंग दिनकर जी के दो प्रमुख काब्य शंग्रह के नाम बताएं तो आपको कोई दो के ही उत्तर देने हैं लेकिन आप यहां मैं कई सारे लिख दिया हूँ कुरुछेत्र, रेणुका, हुमकार, रस्मी रथी, परसुराम की प्रतिक्षा और उर्वसी, नेक्स्ट कोश्चन है दिनकर जी की दो प्रमुख गद्य रचनाओं के नाम बताएं तो उत्तर है संस्कृती के चार अध्याय, मिट्टी की और अर्धनारी श्वर, तो आप यहां यह उत्तर दिये, नेक्स्ट है दिनकर जी किस युग धारा के कभी हैं, दि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, नेक्स्ट दिनकर जी को साहित्य अकादमी पुरसकार किस रचना पर मिला, तो उत्तर है दिनकर जी को साहित्य अकादमी पुरसकार संस्कृती के चार अध्याय रचना पर मिला, नेक्स्ट दिनकर जी को ग्यान पीठ पुरसका उर्वसी काब्य के लिए मिला था दिनकर जी को भारत सरकार ने कौन सी उपादी से सम्मानित किया था दिनकर जी को भारत सरकार ने पदमभूसन से सम्मानित किया था अवकास वाली सभ्यता कविता की भासा क्या है सरल सहज सुध हिंदी खड़ी बोली याद रखें सरल सहज सुध हिंदी खड़ी बोली नेक्स्ट करगा क्या है कपड़ा बुनने का ये एक यंत्र करगा कपड़ा बुनने का एक यंत्र है नेक्स्ट आत्मा के उगने का क्या अर्थ है काम के ना रहने पर आत्मा उगने लगती है अर्थात अवकास से तरस्त होने पर आत्मा उगने लगती है आदमी को किस चीज का अभाव होगा आदमी को काम का अभाव होगा जब अवकास वाली शब्यता आएगी दुनिया घूम कर किस निश्चय पर पहुँचेगी कि सारा भार विज्ञान पर डालना बुरा है अवकास बुरा है किसकी उक्ती है तो आप सब उत्तर देंगे यह उक्ती महात्मा गांधी जी की है रामधारी सिंग दिनकर जी का जन्म कब और कहां हुआ था रामधारी सिंग दिनकर जी का जन्म बिहार राज्य के मुंगेर जी लेके सिमरिया घाट में सन 1908 हिस्वी में हुआ था रामधारी सिंग दिनकर जी की मृत्यू कब हुई रामधारी सिंग दिनकर जी की मृत्यू 24 अप्रेल 1974 इस वी को हुई साबर मती किसकी साधना स्थली है साबर मती महात्मा गांधी जी की साधना स्थली है मानवता के आगामी मुल्य पीट कहां होंगे मानवता के आगामी मुल्य पीट हमारे देश भारत में साबर मती, पांडी चेरी, तिरुवड मल्लाई और दक्षणेश्वर में कभी मानते हैं अवकास वाली शभ्यता कभी के किस काभ्य संग्रह से ली गई है आप याद रखें अवकास वाली शभ्यता कभी के सामधेनी काभ्य संग्रह से ली गई है तो इस प्रकार आप इस पार्ट के सभी MCQ और SAQ प्रस्णों के उत्तरों को जान लिए और अगर आप इतना बहुत अच्छी तरह से करके जाते हैं तो आप पूरे अंग प्राप्त करेंगे इसमें कोई दोराय नहीं है तो मेरे चात्रों मेरे सुनने वालों मेरे वीवर्स और मेरे दर्सकों मेरे आडियन्स सब कुछ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो महनत लग रही है इस महनत को सफल हम तभी बना सकते हैं जब हम सारे प्रस्णों को अच्छी तरह से तयार कर लें और जब परिक्षा हो तो हम सभी के उत्तर को बहुत अच्छी तरह से दे पाएं अगर हम ऐसा कर पाए तो ये सारा महनत सफल आपका भी और हमारा भी और यही मैं कहना चाहता हूँ अगर आप बने रहेंगे इस प्रकार सभी चैप्टर वाइज MCQ SAQ को जानते रहेंगे तो आप पूरे अंग प्राप्त करेंगे और आप भी ध्यान रखें कि MCQ और SAQ को अगर आप अच्छी तरह से करते हैं तो आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे परसेंटेज आप मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे क्योंकि काफी बड़ा अंक जुड़ा हुआ होता है MCQ और SAQ से तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में एक नए चैप्टर के MCQ और SAQ के साथ तो स्वस्त रहें, सुरक्षित रहें और बने रहें दुबे सर के साथ धन्यवाद